आंध्रप्रदेश में नाम Change Consultant अगर आप आंध्रप्रदेश में अपना या अपने माता-पिता का नाम चेंज करना चाहते हैं तो आपका इस वीडियो में स्वागत है इस वीडियो में हम आपको आंध्रप्रदेश में नाम change करने की पूरी जानकारी बताने वाले हैं जिसकी मदद से आप आंध्रप्रदेश में अपने किसी भी दस्तावेज में अपना या अपने माता पिता का नाम बदल पाएंगे तो पूरी जानकारी के लिए आप इस वीडियो को पूरा देखिए आंध्रप्रदेश में नाम बदलने के लिए आपको अपना एक गजट बनवाना होगा गजट बनवाने के लिए आपको इन तीन दस्तावेजों को बनवाना होगा पहला आफिडविक बनवाना, इसको बनवाने के लिए आपको एक नोटरी पत्र बनवाना होगा और इसमें आपको अपना या अपने माता-पिता का नाम बदलने की घूसरा करना होगा जिसके लिए आपको किसी वकील से संपर्क करना होगा दूसरा समाचार पत्र में प्रकाशन भीजना है जिसके लिए आपको अपने राज्य के भाशा के समाचार पत्र और अंग्रेजी दोनु भाशा के समाचार पत्र को चूच करना है और उसमें नाम परिवर्तन की जानकारी लिखकर प्रकाशन भीज देना है फिर आपको नाम बदलने का एक आवेदन पत्र बनवाना होगा आवेदन पत्र बनवाने के लिए आपको किसी वकील से संपर्क करना होगा जब आप अपना अफिडेविट, प्रकाशन पत्र, नाम बदलने का आवेदन पत्र बनवा लेंगे उसके बाद आपको इन्ही तीनों दस्तावेजों को लेना है और गजट आफिस जो दिल्ली में है वहाँ ले जाकर जमा कर गजट के लिए अपलाई कर देना है फिर 30-40 दिन के अंदर आपका गजट गवन्मेंट की वेबसाइट पर अपडेट कर दिया जाएगा फिर गवन्मेंट की वेबसाइट से आप अपना गजट डाउनलोड कर सकते हैं उसके बाद आपको अपना गजट और जिस भी डॉक्यूमेंट में नाम बदलना है वो डॉक्यूमेंट लेना है और उसी डॉक्यूमेंट की ओफिस में जाकर अपना या अपने माता-पिता का नाम चेंज करवा लेना है अब हमें उम्मीद है आपको आंध्रप्रदेश में नाम चेंज करने की जानकारी समझ में आ गई होगी पर अगर आप कहते हैं कि आपका गजट बनवाने और दस्तावेज में नाम चेंज करवाने में हम आपकी हेल्प करें तो स्क्रीम पर दिये गए नमबर पर कॉल करके आप हमारी टीम से बात कर सकते हैं